Hello everyone, welcome back to my channel. यहाँ मैं प्रिंस कट की ब्लाउज़ की cutting कर रही हूँ। इसके लिए मैंने डबल फोल्ड में कपड़ा बिछा लिया है। इसके बाद हम सबसे पहले पीछे वाला भाग करें, कट करेंगे। तो पीछे वाले भाग की लंबाई ले रही हूँ मैं यहाँ पंद्रह इंच। यहाँ रेडी ब्लाउज की मुझे चौदह इंच चाहिए तो हम एक इंच ज़्यादा लेंगे। अब इसके बाद हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। शोल्डर के लिए मैं यहाँ पौने छः इंच पर निशान लगा रही हूँ और आर्म होल के लिए साढ़े छः इंच पर मैंने यहाँ निशान लगाया है। अब हम इस दोनों निशानों को मिला देंगे और इसके बाद हम हमारे आर्म होल की गोलाई देंगे। आर्म होल की गोलाई के लिए यहाँ मैं पीछे के भाग में डेढ़ इंच से एक, एक पॉइंट कम यानी वन पॉइंट फोर इंच की गोलाई दे रही हूँ। इसके बाद हम हमारा चेस्ट का निशान लगाएंगे। चेस्ट के निशान लगाने के लिए मैंने यहाँ पर हमारे चेस्ट का चौथा भाग और उसमें दो प्लस किया है। तो यहाँ चेस्ट हमारा छत्तीस इंच का है, तो छत्तीस इंच के लिए मैंने यहाँ नौ इंच पर चेस्ट का निशान लगाया और दो मार्जिन के लिए लिया है। अब इसके बाद हम इसको कट कर लेंगे। उससे पहले मैं यहाँ पर पीछे बैक नेक की cutting का निशान भी लगा रही हूँ। तो यहाँ चौड़ाई जो नेक की ली है मैंने दो इंच ली है और लंबाई पर नौ इंच पर निशान लगाया है। आप अपने हिसाब से इसकी बैक नेक की लंबाई घटा या बढ़ा सकते हैं। यहाँ हमने हमारे बैक पार्ट की cutting पूरी कर ली है। इसके बाद हम नेक भी इसमें कट कर लेंगे। अब मैं यहाँ फ्रंट पार्ट की cutting कर रही हूँ। फ्रंट पार्ट की cutting के लिए भी हमें शोल्डर और आर्म होल उतना ही लेना है जितना हमने बैक पार्ट में लिया है। मैंने यहाँ शोल्डर और आर्म होल पर निशान लगा लिया है। अब हम आर्म होल की गोलाई देंगे। आर्म होल की गोलाई हमें यहाँ बैक पार्ट से कम देना है, तो मैं यहाँ एक इंच की आर्म होल की गोलाई दे रही हूँ फ्रंट पार्ट के लिए। इसके बाद हम गले पर निशान लगाएंगे। तो गले के लिए यहाँ ढाई इंच की चौड़ाई पर और लंबाई में यहाँ हमारे फ्रंट पार्ट की जो गले की लंबाई है वो छः इंच रख रही हूँ। आप इसे अपने अकॉर्डिंग घटा या बढ़ा सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ आगे के भाग में गोलाई दे देंगे।
फ्रंट के भाग में प्रिंस कट के लिए निशान लगाएंगे। इसके लिए हमारा जो नेक का भाग है वहाँ से शोल्डर से हम बारह इंच पर एक निशान लगाएंगे। ये हम बेल्ट वाला ब्लाउज बना रहे हैं तो हम बेल्ट इसमें अलग से निकालेंगे और आर्म होल की तरफ से हम साढ़े ग्यारह इंच का मैंने यहाँ पर निशान लगाया है। अब हम इन दोनों को निशानों को मिला देंगे। इन दोनों निशानों को मिलाने के बाद सेंटर में हम आधे इंच की गोलाई देंगे नीचे से। ये ऑप्शनल है, अगर आप गोलाई नहीं देना चाहते हैं तो आप इसको ऐसे भी कट कर सकते हैं, पर ये गोलाई देते हैं तो हमारा बेल्ट यहाँ पर सही तरह से लगता है। इसके बाद हम नेक की ही साइड से जो बंद भाग है वहाँ से साढ़े चार इंची पर एक निशान लगाएं। ये निशान हम सभी साइज़ के ब्लाउज़ों में ऐसे ही सेम लगेगा। साढ़े चार इंच पर हमने यहाँ पर निशान लगा दिया है। अब इसके बाद हम दोनों कंधियों के बीच से जहाँ हमने साढ़े चार इंच का निशान लगाया है वहाँ एक टक्स का निशान लगाएंगे। यहाँ हम एक इंच का टक्स का निशान लगाएंगे। यही सबसे बड़ा हमारा टक्स होगा इस प्रिंस cut blouse में, जो जिससे हमारी फिटिंग सही से आती है। तो हम यहाँ इसको सेंटर में रखकर आधे इंच का निशान एक साइड और आधे इंच का निशान एक साइड लगाकर ऐसे पूरा एक इंच का टक्स लगाएंगे। और इसकी लंबाई हमें टक्स की दो इंच से ढाई इंच तक हम रख सकते हैं। बस इसके बाद हमें यहाँ गोलाई देते हुए हमारे आर्म होल के सेंटर से इसे पूरा गोलाई दे देना है। ये हमारा एक पूरा टक्स आएगा। इसके बाद हम बेल्ट की cutting कर लेंगे। बेल्ट की cutting करने के लिए हमने एक साइड तीन इंची और एक साइड ढाई इंची की इसकी चौड़ाई रखी है। बस इस तरह से हम दोनों निशानों को मिला लेंगे और बेल्ट को कट कर लेंगे। अब इस अस्तर को हम हमारे ब्लाउज पीस पर रखकर cutting कर लेंगे। जैसे हमने अस्तर काटा है वैसे ही इस ब्लाउज पीस की cutting कर लेंगे। यहाँ मैंने दोनों भाग अस्तर और हमारे जो ब्लाउज के मेन फैब्रिक को कट कर लिया है। अब हम इसे एक दूसरे के ऊपर रखकर अटैच करेंगे। यहाँ हमने दोनों भाग हमें अलग कर लेने हैं और इस तरह से हम इन्हें अस्तर पर रखकर अटैच कर लेंगे। हमें बस इन्हें चारों कोनों पर इनके सिलाई लगानी है।
ऐसे ही हमें दोनों भाग अटैच कर लेने हैं। यह देखिए हमने दोनों भाग को अटैच कर लिया है अस्तर से और जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक रहेगा उसे हम कट कर देंगे। अब हम यहाँ सबसे पहले प्रिंस कट का टक्स लगाएंगे। उसके लिए हमने जैसे ही हम हमारे अस्तर पर निशान लगाया था दोनों कंधी के सेंटर से, यहाँ हम टक्स लगाएंगे और पूरी गोलाई आर्म होल के सेंटर में दे देंगे। इस तरह से आप चाहें तो बाद में अटैच करने के बाद में भी आप निशान लगा सकते हैं। हम यहाँ एक इंच का बड़ा टक्स लगाएंगे नीचे और बाकी आप चाहें तो इसमें एक टक्स का ही बना सकते हैं या चाहें तो आप दो टक्स और इसमें लगा सकते हैं। एक टक्स हमारा जो हमारा फ्रंट का नेक है उसके सेंटर में लगता है और एक टक्स हम यहाँ कमर के साइड में लगाएंगे। जो कमर का टक्स है वो हमारा चार इंच पर लगाएंगे हम और जो नेक के साइड टक्स लगेगा वो दो इंच का लगेगा। अब इसमें सिलाई लगाने के लिए आपने जैसे निशान लगाया वैसे ही उसको उठाकर आप इसे रख लेंगे और सिलाई लगा लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर चारों टक्स हमने लगा लिए और टक्स लगाने के बाद हम इसमें बेल्ट अटैच करेंगे। बेल्ट को भी हमने अस्तर पर रखकर ऐसे अटैच कर लिया है। यहाँ दोनों भाग हमने रेडी कर लिए हैं। अब हम यहाँ हुक और हाई की पट्टी लगाएंगे। हुक और हाई की पट्टी के लिए मैंने यहाँ एक लंबी सी पट्टी रखी है अस्तर की।
हम सीधे हाथ की तरफ पट्टी को अंदर फोल्ड करते हुए लगाएंगे और जो हमारी हाई की पट्टी है उसे हम ऊपर की साइड लगाते हैं। तो हमें इस तरह से इसको ऊपर करके लगाया। एक पट्टी को हम अंदर दबाएंगे और दूसरी पट्टी को हम ऊपर लगाएंगे। देखिए यहाँ दोनों पट्टी हमने अटैच कर ली। अगर आपको यहाँ स्पेशली पट्टी हुक और हाई पट्टी का वीडियो अगर देखना हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ये हमारा फ्रंट भाग तैयार हो गया है। ऐसे ही हम पीछे का भाग अब इसमें अटैच कर कर आस्तीन को इसमें जोड़ लेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.